स्टूडेंट्स आज हिंदी का पार्ट नो हम पढ़ेंगे उस पार्ट का नाम है चन्दा मामा और हम इसका पहले का पैराग्राफ हम पढ़ चुके आज हम उसके आगे का पैराग्राफ पढ़ेंगे दादा जी बोले बेटा जो वस्तु हमारे पास होती है वह बड़ी लगती है और जो दूर होती है वह छोटी चंद्रमा हमारी धर्ती के अजीद पास है इसलिए वह बड़ा दिखाई देता है और तारे सुरिये दूर है इसलिए वह छोटे दिखाई देते है पुजा बोली क्या हम चंद्रमा पर रह सकते हैं दादा जी बोले नहीं बेटी हम चंद्रमा पर नहीं रह सकते हैं वहाँ नय हवा है नय पानी वहाँ दिन में बहुत गर्मी होती है और रात में बहुत सर्दी संद्रीब बोला दादा जी चंद्रमा का आकार एक जैसा क्यों नहीं रहता दादा जी ने कहा चंद्रमा धर्पी के चारो और भूंता है धर्पी का पूरा चक्कर लगाने में चंद्रमा को लगभग 28 दिन 27 दिन 7 गंडे 43 मिनिट और 11.47 सेकेंड लगते हैं हमें चंद्रमा का एक ही भाग दिखाई देता है चंद्रमा शीशे की तरह होता है उसका अपना प्रकाश नहीं होता है उसमें जो प्रकाश होता है वह सुरिये से आता है हम तो केवल वही भाग देखते हैं जिस पर सुरिये का प्रकाश पढ़ता है इसी के साथ में ये लेस फिनिश करती हूँ, आप इसको टू टाइम, फिंगर टच करके रीड करेंगे और इसमें से जो भी हाड वर्ड है वो नोट बुक में नोट डाउन करेंगे ओके चिल्डरन, गुड़ बाई